ब्रेकफास्ट में अगर Soft से रवा के ढोकले खाने को मिल जाएँ तो कितना अच्छा लगे। spongy से ढोकले हों और ये देखिए कितने जालीदार दिख रहे हैं और मैं दोनों साइड से दिखा रही हूँ। यहाँ पर इसमें तड़का लग चुका है और अभी मैं तोड़ के भी दिखा दूँगी कि आप देखिए कितने आपको देख के फील हो जाएगा कि ये कितने Soft हैं और अंदर से भी इसमें देखिए कितने जाली जाली जैसा टेक्सचर आ चुका है। तो यहाँ पर लीजिए रवा और रवे में डाल दीजिए थोड़ा दही और दही के साथ में इसमें फ्लेवर के लिए जिंजर और चिली को क्रश करके वो डाल दीजिए और यहाँ पर पानी डाल दीजिए और इसे थोड़ा सा कर लीजिए मिक्स। यहाँ पर टोटल पानी जो लगेगा, मैं इसमें तीन बार पानी डालूँगी तो टोटल पानी जो है वो 200 हंड्रेड एमएल ही जाएगा, इसलिए मैंने 200 हंड्रेड एमएल पानी लिख दिया है। तो यहाँ पर मैंने फिर से थोड़ा पानी उसमें ऐड किया और फिर से मिक्स करके देख लूँगी, नहीं तो अगर साथ में इकट्ठा पानी डाल दूँगी फिर मुझे आइडिया नहीं रहेगा कि ये कहीं ज़्यादा लिक्विड हो जाएगा तो फिर उसमें दिक्कत होगी, तो इसलिए मैं थोड़ा थोड़ा पानी करके उसमें देखती गई। और अभी जब इतनी ऐसी कंसिस्टेंसी में आ गया तब मैंने उसमें थोड़ा सॉल्ट डाल दिया और इसे रेस्टिंग के लिए टेन मिनट्स के लिए मैंने साइड में रख दिया। दस मिनट बाद अभी देखिए ये इतना थिक हो गया है, इतना ही थिक होना चाहिए। तो इसमें यहाँ पर डाल देंगे थोड़ा इनो। अभी इनो डालने के बाद में इसे थोड़ा सा करिए मिक्स और इसे फटाफट आप स्टीम होने के लिए फिर रख दीजिए। आप अगर किसी थाली का यूज़ कर रहे हैं, जिस भी बर्तन का आप यूज़ कर रहे हैं, तो उसे ग्रीस कर लीजिए, थोड़ा सा ऑयल डाल के उसमें ऑयल लगा लीजिए। उसके बाद में फिर dhokla उसमें लिक्विड उसमें डालिए तो वो स्टिक नहीं होगा। यहाँ पर मैंने ग्रीस की हुई प्लेट ली है dhokla की और उसमें मैं थोड़ा मिक्सचर डाल दूँगी। तो यहाँ पर मिक्सचर डालने के बाद में और दूसरी साइड मैंने इसकी जो कढ़ाई होती है उसमें पानी रख दिया है बॉयल होने के लिए। तो उसमें आप पानी रख दीजिए पहले ही बॉयल होने के लिए, ताकि जैसे ही आप उसमें बर्तन में डालें तो उसे फटाफट स्टीम के लिए रख दें। और यहाँ पर उस कढ़ाई में मैं दो प्लेट्स हैं तो दोनों प्लेट्स को केयरफुली रख दूँगी और उसे कवर कर दूँगी जब तक कि वो स्टिक होना, और चेक कर लीजिए जब तक वो हाथ में स्टिक होना बंद ना हो जाए तब तक उसे पकाइए। और यहाँ पर तब तक तड़का रेडी कर लेते हैं। जब तक dhokla बन के रेडी हो चुका है, वो अभी ठंडा हो रहा है, तो यहाँ पर तड़का रेडी कर लिया। यहाँ पर थोड़ा तेल लीजिए, उसमें राई डाल दीजिए और थोड़े तिल डाल दीजिए। जब भुन जाएँ तभी उसमें डाल दीजिए थोड़े से करी लीव्स। अब इसमें थोड़ा सा आप ध्यान रखिए क्योंकि तेल बहुत ज़्यादा उड़ता है उसमें। तो यहाँ पर तड़के को dhokla के ऊपर आप तरीके से डाल दीजिए और उसके ऊपर थोड़ा सा डाल दीजिए कोरिएंडर। तो ये बहुत ही अच्छा लगता है। और आप चाहें तो ग्रीन चिलीज़ भी डाल सकते हैं, मैंने ग्रीन चिलीज़ तो नहीं डाली। और यहाँ पर जब वो ठंडा हो जाए तभी उसे काटिए, गरम गरम मत काटिए, फिर वो Soft सा जो साइड से हो चिपका चिपका जैसा हो जाएगा। और यहाँ पर इजीली से वो ठंडा होने के बाद आसानी से प्लेट से निकल जाएगा। तो यही है परफेक्ट dhokla की रेसिपी और आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और अगर आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए।